असलाम रिकूम इबर्स आज हम सूची के हलवे की रेसिपी लेके आपकी हिदमत में हाजिर हुबे हैं अब आप घर बैठे रेस्टोरंट जैसा हलवा तियार कर सकते हैं तो अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक लिटर पानी लेंगे और इसमें हम तीन पाव चीनी जो है वो शामिल करके इसे अच्छी तरह से पानी में मिक्स कर लेंगे और इसका एक सीरफ तियार कर लेंगे तो माशाला अलहमदुल्ला चीनी जो है वो मिक्स हो चुकी है देखे में हमने, हाफ लीटर आयल जो है वो शामिल कर लिया है अब हम इसे थोड़ा सा गरब होने देंगे और साथ ही इसमें, آदा किलो, सुजी जो है, वो अचihad से साफ करके शामिल कर देंगे और सुजी को हलकी आँच पर कल्दर चेंच होने तक हम भूलेंगे तो माशाला अलहमदुलिल्ला हमने अच्छी तरह से सूजी जो है वो मिक्स कर ली है और इसकी बनाई हमने स्टार्ट कर दी है तो वीवर्स आपने आदा गिलो सूजी में चीनी की मिकदार जो है वो तीन पाओ भी रख सकते हैं और अगर आप चाहें मीठा जैदा पसंद करते हैं तो आप जो है उसकी कौनिटिवी थोड़ी सी और बढ़ा दें तो माशाला अलहमदुलिल्ला कलर जो है वो चेज़ ओ चुका है अब हमने पानी रड़ी किया था चीनी मिक्स करके वो इसमें शामिल करतेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हलकी आँच पे पकने के लिए रख देंगे तो वीवर्ज माशाला अलहमदुलिल्ला पानी काफिया तक हुश खो चुका है अब हम इसमें शामिल करेंगे हाफ टी स्पून सबस लाइची कुटी हुई गड़ी कश की हुई हसमे जरूरत मेवे थोड़े से शामिल कर दें और इसे अच्छी तरह से हम दुबारा से मिक्स कर लेंगे और इसे हम दम पे रख देंगे तो माशाला अलहमदुलिल्ला हल्वा जो है वो हमारा रेड़ी हो चुका है अब हम इसमें शामिल करेंगे नारियल इसे आप बरीक बरी काट लें और इसे मिक्स कर देंगे तो वीवर्स ये फोरण से जटबर्ट से त्यार होने वाले ही रेसिपी है तो अमीद है कि आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे बेल आइकोन पर प्रेस कर दें ताकि आनिवली वीडियो आप सबसे पहले देख सके इसी के साथ हमें इजाज़त दें हियात बाकी मुलाकात बाकी अल्हाफीज